तो गाइस travel से रिलेटेड तीन इम्पोर्टेंट खबर सामने आ रही है। आपने बिल्कुल सच पढ़ा है कि ये फॉरेन कंट्री से दो साल बाद काम करके आ रहा था अपने घर जाने के लिए, लेकिन फिर इनको दो साल अब जेल में रहना पड़ेगा। क्या कारण है, क्यों ऐसा किया गया है, ये नियम को जानना बेहद ज़रूरी है। दूसरा भी अपडेट है वो travel से रिलेटेड आ रहा है और छः लोगों को अरेस्ट किया गया है और बहुत सारे एजेंट को भी गिरफ्तार किया गया है। तीसरा जो अपडेट है, आपने जैसा मैं स्क्रीनशॉट पर भी लगा कर दिखाया कि अगर flight डिले हो जाता है, क्योंकि आज दिनों आजकल जो भी है इंडिगो एयरलाइंस और फिर स्पाइस जेट, ये बहुत सारे ऐसे flight हैं जो अचानक जो यात्रियों को डिले करने का मैसेज दे रहे हैं या फिर कैंसिल कर दे रहे हैं flight. तो उनके लिए सरकार ने एक वार्निंग दी है और बताया है कि कोई भी flight अगर डिले कर रहे हो तो यात्रियों को पहले से पता होना चाहिए कि हाँ ये डिले चल रहे हैं। अचानक ऐसे इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकते हो, क्योंकि अभी दिल्ली एयरपोर्ट पर भी एक बहुत बड़ा हंगामा हुआ है और अमृतसर एयरपोर्ट में हंगामा हुआ, कोलकाता एयरपोर्ट, मतलब इन दिनों अभी flight इतना डिले चल रही है। बेसिकली ज़्यादातर जो प्रॉब्लम चल रही है इंडिगो एयरलाइंस और स्पाइस जेट का, बाकी दूसरे एयरलाइंस इतना डिले जो flight है वो नहीं कर रही है। तो सरकार का कहना है कि यात्रियों को पहले से आप अवेयर कर दें, नहीं तो अचानक आप ऐसे खबर दोगे तो उनमें कुछ हलचल मचेगी और उनको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। नहीं तो अगर flight डिले तो उनको खाना का व्यवस्था, सारे चीज़ का व्यवस्था एयरलाइंस को कराना पड़ेगा। दूसरा जो अपडेट है, आपने बिल्कुल सच पढ़ा है, क्योंकि छः लोगों को अरेस्ट किया गया है। बेसिकली थोड़ा दिन पहले मिनिस्ट्री यानी जो विदेश मंत्रालय ने एक वार्निंग दिया था और बताया था कि अगर आप फॉरेन कंट्री काम करने के लिए जा रहे हो, आपके साथ कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप कंप्लेन करने से आपको बिल्कुल नहीं डरना है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे एजेंट हैं जो जो फॉरेन कंट्री भेजती है और लोगों के साथ फ्रॉड करती है। तो ऐसा ही एक मामला आया है दिल्ली से, आप देख सकते हो। और इसमें बताया जा रहा है कि छः एजेंट अरेस्ट हुए हैं, चौदह नेपाली और दो भारतीय पासपोर्ट बरामद। दिल्ली में पकड़ी गई फर्जी वीज़ा बनाने वाली एक फैक्ट्री के तौर पे, क्योंकि यह नकली दिल्ली के बड़ी मात्रा में नकली वीज़ा बनाने वाली फैक्ट्री का पकड़ा गया है और इन लोगों को अरेस्ट किया गया छः एजेंट को, क्योंकि थोड़ा दिन पहले जैसा मैं बताया कि जो विदेश मंत्रालय ने वार्निंग दिया था कि अगर आप कहीं से भी वीज़ा ले रहे हो, किसी भी travel एजेंट से वीज़ा ले रहे हो, तो पहले अपने वीज़ा को जांच कराना बेहद ज़रूरी है। नहीं तो अगर आप airport में नकली वीज़ा लेकर जाओगे, नकली पासपोर्ट लेकर जाओगे, तो पहले तो आपकी गिरफ्तारी होगी, उसके बाद जो एजेंट इस तरह का चीज़ कर रहे हैं उनकी गिरफ्तारी होगी। तो ऐसे लोगों को गिरफ़्तार किया गया था और उसमें बताया गया था कि जब इनसे पूछताछ पता चला कि आखिर ये सब कौन कर रहा है जो नकली वीज़ा बना के दे रहा है लोगों को और पैसे चार लाख पाँच लाख रुपया ले लेते हैं और नकली वीज़ा बना कर दे देते हैं। पता चलता है airport के अंदर यात्री गिरफ्तार होते हैं। तो यात्रियों से पूछताछ में सामने आया बात कि इस तरह का जगह पे यहाँ पे इस तरह का हरकत हो रही है, पुलिस देखती है और वहाँ जाती है, फिर जाँच करने के बाद पता चलता है कि इन लोगों को गिरफ्तार कर लेती है और छः जो एजेंट है उनको अरेस्ट कर लेती है। तो अभी अगर आपके साथ इस तरह का हरकत हो रहा है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, लाजिम कंप्लेन लिखा है, तुरंत पुलिस इस पर एक्शन लेगी। और ऐसे बहुत सारे भारत में एजेंट है जो जो विदेश भेजती हैं और लोगों से ज़्यादा पैसे वसूल ले लेते हैं और इन पर इनका मनमानी चलता है। तो मैं, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा अपडेट लगा ताकि लोगों को जो, लोगों के साथ जो इस तरह का हरकत हो रहा है वो होना बंद हो जाए। लास्ट जो अपडेट है बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, आपने बिल्कुल सच पढ़ा है कि दो साल इन्होंने गल्फ़ कंट्री में बेसिकली काम करके आया और ये लगातार दो साल वहाँ पे काम किए एक कंपनी में और इनका वीज़ा एक्सपायर हो गया। दो साल के बाद दो साल का वर्क वीज़ा लगता है, उसके बाद ये अपने फ़ॉरेन कंट्री आए। शॉर्ट video में आपने देखा किस तरह से, किस हरकत से, क्योंकि ये I don't know आने के खुशी में इनको रूल के बारे में पता था या नहीं था। और airport पर ये सिगरेट पीते हुए, आप स्टार्टिंग में इसलिए मैंने video आपको दिखाया, सिगरेट पीते हुए ये टिकटॉक पर video बनाता है, वहाँ पे तो इनको पकड़ा नहीं जाता है। जब ये video वायरल होता है, इनका चेक किया जाता है कि आखिर ये कौन शख्स है, फिर पुलिस जाकर घर से गिरफ्तार करती है और इनको दो साल शायद आपको इनको जेल में रहना पड़ सकता है। तो आप इस तरह का हरकत ना करें airport पे। आप रील बनाने के चक्कर में, video बनाने के चक्कर में आप स्मोकिंग करते हुए अगर airport में इस तरह हरकत से पाए जाओगे तो फिर आप पर बड़ी कार्रवाई होगी। तो इन जो यात्री हैं इनके साथ इस तरह का हरकत हुई है, अब इन पर जो मुकदमा चलेगा, इन पर केस चलेगा। तो ये कुछ अपडेट था, ये कुछ जानकारी था, कुछ सवाल है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई दूंगा। मिलता हूँ नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। जब तक जय हिंद।